अब लाईए पैनल को और लेकर आईए रेक्षिसाब टॉप कॉल कस्टिंग. बई आप सबको गुड मॉर्णिंग, शुरुवात करती जाए, ओवरनाइट स्टडी के बाद जो एक्सपर्ट एक-एक बहतरी आज फ्राइडे के लिए पिक लेकर आए. गावा सर, चाल, पहला पिक आज का कौन सा सर? बिल्कुल, गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग. आज लिए जो पहला पिक है वो टेक्नोलोजी पैक से है, वो है HCL Tech. उसका रीजन ही है कि बहुत अच्छा आप मूव मिला हुआ, एक साइड बेस जोन था, कल के लास्ट एक गंटे में काफी अच्छा आप मूव Okay, HCL Tech. यह हो गई Gaba Sir के पेक का. Shilpa जी, good morning. Shilpa जी, आपकी ट्रेड. जी, मेरा ट्रेड रहेगा मैक्स फिनेंशल में. मैक्स फिनेंशल रोलोवर्स भी बहुत हाई हुए हैं और यहां पर इस टॉक एक अपसाइड ट्रेंड में भी क्लोज भी दिया हुआ है. तो और 970 ट्रेड कर रहा है. मुझे लगता है, वन एवरी डिक्लाइन तो वर्स 950 आपको बाय करना चाहिए. 935 का stop loss. यहां पर मुझे लगता है, 1000, 1020 के आपके first targets के zones रहेंगे. इसके उपर भी मुझे लगता है, यह सीरीस में, 1050 से 1070 के levels के लिए डेफिनेट लेगा एक बार अप्रोच लेगा. Max Financials, रड़ा पर रखिये. गिरावट में खरदारी करने का शिल्पा जी का मन. मानस हाए, गुड मॉर्निंग, आज का top call. गुड मॉर्निंग आशी जी, गुड मॉर्निंग अनुट जी, गुड मॉर्निंग अब्रीबन. अगर आपको टार्गेट सेट करने है, शीराम फिनास पें, यह दोनों ही cash levels है. अगर option में चाहें, तो 2440 का जो call option है, वहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं, 107 रुपास का प्राइस चल रहा है. तो उस प्राइस के आज पास मिले तो खरीदारी करिए 84 रुपीस के stop loss से 150 र अगर आप खरीदारी की जा सकते हैं, इंटर ग्लोब अविएशन बहुती साब का आज का तॉप कॉल. सथ्पुदेजाब, गुड़ मॉर्निंग, आज का प्रिफर्ड पिक सर. अगर आप चार्ट भी देखें तो इसस ब्रेकाउट फ्लैक पर दिया है. तो आज जो भी डिप मेले इससे बाय करें, दो हजार साथ सो बीस के आसपास का stop loss मेंटें करें और जो टागेट है मेरा पिडिलाइट का वो हैंगा दो तो वो भी काफी इंट्रेस्टिंग रहेगा वैसे. प्रशान सावन्त हमाई साथ हैं. प्रशान जी, गुड मॉर्निंग, बताए आपकी ट्रेड. जी, अनुची आशिच जी, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग टे दो बैनल और सभी दर्श्रों कुछकार. एक छोटा सा लॉजिक शेर करना चाहूँगा क्यू ट्रेड ले रहा हूँ. जो भी इलेक्शन येर होता है, उसका जो मार्च का महिना होता है, वो काफी ट् ये में 2004, 2009, 2014, 2019 के डेटा के बेसिस पे बोल रहा हूँ. तो यहां पर भी में थोड़ा प्रीम्ट कर रहा हूँ. और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जब तक बैंक निफ्टी में 45,000 स्पॉर्ट इंटक्ट है, इस वीकनेस में भी हम 45,500 को ब्रेक नहीं किया है, तो मैं ब 35 मेरा स्टॉप लॉस होगा, 735, जो टार्गेट में देख रहा हूँ, वो होगा, 770 का, 770 से लेके 775. बाइ, हिस्ट्री कहती है, इलेक्शन इयर जब होते हैं, तो मार्च का महिना ट्रेंडिंग होता है, और उसमें भी निफ्टी बैंक आउट परफॉर्म करता है, चर्चा भी कर रहा थे हैं, मार्च का महिना शायद इस बार भी बढ़िया होने के समीकरन बैठ रहे हैं, तो सरकारी में दिगज SBI के साथ सावन साब जा रहे हैं, आज रिलेटेड सारे बढ़िया से पिक स्क्रीन पर आ चुके हैं, पर एमदबाद चलते हैं पार्थिव शाह के मार, जानते हैं ट्रेकॉम बेगर कोई डिटेल इन्वेस्टर आता है आजकल, कि पार्थिव भीया एक ऐसा फंडमेंटल स्टॉक खरिदवा दीजे जो गजब कर दे तो यह कौन सा रिकमेंट करते हैं, पार्थिव क्या बोलते हैं उसको आप लोग, गुड मॉनिक आशिची, अनु जी हमारे पैनलेस और व्यूवर्स, देखे हमें लग रहा है कि एक सेकेंडरी स्टील एक सेक्टर है, जहां पर अभी के तारीक वाल्यूएशन बहुत ही अट्रैक्टिव है, और आगे जाते प्रोस्पेक्स बहुत ही अच्छे, तो उसमें मुझे लगता है गुडावी पावर इस पार एक ऐसी कंपनी है, जो आज के तारीक में 10,000 क्रोड का मार्केट कैप है, बै काफी पीर्स के साथ देख रहा था, तो रेलेटिव यह कंपनी काफी चीप है, सबसे अची बात यह है कि कंपनी के पास जिस तरह की माइनिंग एसेट्स है, अरीडोगरीं की जो माइन है, चपिस गट में, वहाँ पे करीबन 165 मिलियन टन का रिजर्व है, और वहाँ पे 35 माइन लाइफ है, तो उनको को एडिशनल प्रीमियम या रॉयल्टी नहीं देनी पड़ती है, और उसमें जो एडिशनल रॉयल्टी आती है, तो वह बहुत बढ़ा एडवांटेज यह कंपनी के लिए, अभी की माइनिंग केपैसिटी करीबन 3 मिलियन टन की है, जो FY25 अंग तो वो भी अच्छा रॉडबाप है, और स्टील केपैसिटी भी 2.5 बिलियन टन की डालने वाले है, तो आनवले चार से पांच साल में रॉडबाप है, बहुत ही स्ट्रॉंग है, वालूशन इट्रैक्टिव है, तो मुझे लगता है, लॉग टर्म इन्वेस्टर्स यह पार्थिव ने ब्यूटिफल जस्टिफाई करा है, क्यों पसंद आता है, लंब यवदी के लिया आज से, खरीदने के मौके यहाँ पर ढूंड़ ले जा सकते हैं, चलिए, राप अप कर रहा हूं, उसके अब हश्रा स्क्रीन्स पर रेडी हैं, उसके पास चलेंगे आज के इंपोर्टन्ट स्टॉक्सिन निउस के लिए, गाबा सान ने शुरुवात करी, HCL टेक्नोलोजी इस पसंद आ रहा है, 1660 का स्टॉप, 1700 के लक्षिन, शिल्पा जी को मैक्स फिनाइंशल्स पे दाव लगाने का बाद, बाई और डिप्स स्पेसिफाई किया था, उन्होंने 935 का स्टॉप, 1000 और फिर उसके बाद 1070 तक की कर लिजे तैयारी, मानस कर रहे हैं, शिराम फिनाइन्स, कैश में खरदारी कर रहे हैं, तो 2384 का स्टॉप है, 2550 के लक्ष है, चाहें तो 2440 का कॉल भी शिराम फिनाइन्स का खरीदा जा सकता है, 32 आपको इंटेगलो भी इवि 22, 32, 50 के टार्गेट्स, सत्पुते साब पिडिलाइट पे दाव लगा रहे हैं, जहां पे एक मैनेजमेंट रीजिक का अनॉंश्मेंट भी आता हुआ, 2720 का स्टॉप, 2800 के लक्ष है, सावन साब बैंक्स मार्च में रिडाव पे रख रहे हैं, और इस समय की सबसे प्रिफ मानते हैं कि इन लेविल्स पे गिरावट में गोदावरी पावर और निस्पात लंबी अबदी के लिए एक्यूमिलेट किया जा सकता है आ, आ, और घम रहे हैंना जा हैं, कि बीिए के लगोदी आता है, सावारी जा है जाएदो टा है Сया सकता है अर बैंता है